हरियाणा में सरकारी भर्ती परीक्षा में सामाजिक आर्थिक आधार पर पिछड़े उम्मीदवारों को पांच नंबर का बोनस अंक दिए जाने के फैसले पर सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दी है। कोर्ट ने इसे असंवैधानिक करार दिया है। इस बीच मुख्यमंत्री नायब सिंह ने युवाओं को आश्वस्त किया है कि जिन युवाओं को नौकरी मिली है, किसी को भी निकलने नहीं दिया जाएगा। चंडीगढ़ में आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुख्यमंत्री नायब सिंह ने कहा कि गरीब युवाओं के हित में पांच नंबर के लिए रिव्यु पेटिशन लगाने की जरूरत पड़ी तो लगाएंगे। वहीं अगर विधानसभा में बिल लेकर आना पड़ा तो वो भी लाएंगे। उन्होंने यह भी कहा कि आने वाले 100 दिनों के अंदर प्रदेश में पच्चास हजार भर्तियां की जाएंगी।
कुछ अंक हमने देने की हमारी वर्ष 2018 से चली आ रही इस नीति को के ऊपर आज सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है। इस फैसले का हम सम्मान करते हैं। अगले 100 दिनों में मैंने पिछले दिनों ये बात कही थी कि हम हरियाणा में पचास हजार भर्तियां करेंगे। हम उन पचास हजार भर्तियों का आने वाले समय में ये संकल्प लेते हैं कि हम उसको पूरा करेंगे। जिन हजारों युवाओं ने आज इस नीति के बल पर हरियाणा सरकार में ज्वाइनिंग की है, किसी को भी निकलने नहीं दिया जाएगा। आज इस फैसले से CET के एग्जाम पर कोई सवालिया निशान नहीं है। गरीब व्यक्ति के लिए जो अंत्योदय की भावना से हमारी सरकार ने जो गरीब व्यक्ति को लाभ दिया है, हमारी सरकार मजबूती से उन गरीब लोगों के साथ खड़ी है। टस से मस नहीं होगी। चाहे हमें रिव्यू पिटीशन में जाना पड़े, चाहे हमें विधानसभा में विधेयक लेकर के आना पड़े, हम गरीब लोगों के साथ हैं।
मुख्यमंत्री ने कहा कि हमारी सामाजिक आर्थिक नीति अंत्योदय पर आधारित है। हम इस नीति पर अडिग थे, अडिग हैं और अडिग रहेंगे। जिन युवाओं ने इस नीति के तहत हरियाणा सरकार की नौकरी में ज्वाइनिंग की है, किसी को भी हटने नहीं दिया जाएगा। Bureau report, remote news.